एक ज्ञानम भारह क्रियाम विना, बावार्थ क्रिया विनानु ग्णान बार रोप छे समझूती, प्रथम सुक्तीमा ग्णाननी साथो साथ क्रिया शिल्तानु महत्व दर्शाव्वामा आवियू छे क्रिया विनानु ग्णान बार रोप छे जो ग्णान मेडवीने व्यक्ती कोई कर्मज न करे, ते ग्णाननो कोई उप्योग ज न करे तो ते ग्णान खुद ते व्यक्ती माटे बोजारूप बनी जाई छे पोताना ग्णाननो उप्योग सामान्य व्यवहार मा न करीशक नारा लोको माटे आपने त्या एक कहवत छे बण्या पन गण्या नहीं पोते मेडवेला ग्णानने आचरणमा न मुकनार मानस समाजमा आदरने पात्र बनतो नथी तेना कर्म तेना ग्णानने अनुसरता होय तो तेनो ग्णान शोभी उठे छे आम पोते मेडवेला ग्णाननो सद उप्योग करनार व्यक्तीज समाजमा शोभी उठे छे तेज खरोग्णानी छे बै जननी जन्म भूमिष्च स्वर्गाद पी गरी असी बावार्थ माता अने मात्रो भूमी स्वर्ग करता पन वधारे महान होय छे समझुती, बीजी सुक्तीमा माता अने मात्रो भूमीनो महिमा गावामा आव्यो छे आ सुक्ती रामायन माथी लेवामा आवेली छे लंका विजय पछी राम लक्ष्मनने उद्देशीने कहे छे हे लक्ष्मन आ सोनानी लंका मने गमती नथी, माता अने मात्रो भूमीतो स्वर्ग करता पन वधारे महान छे आपनने जन्म आपनारी माता अने जे धर्ती पर आपनों जन्म अने उचेर थयो होई तथा ज्यां आपनों जीवन गडतर थयू होई ते धर्ती ते जन्म भूमी पन आपनी माताज छे तेल जन्म भूमीनी रक्षा करवी ए आपनी पवित्र फरज छे किटलाग देश पक्तोये जन्म भूमीनी रक्षा माटे पोताना प्राणोंनी आहुती पन आपी छे अंग्रेजोना शासन माथी देशने आजाद करावा माटे लोकमान्य तिडक, गांधीजी, नहरू, सर्दार पटेल जिवा देश पक्तोये अनेक कष्टो भोगव्या हता आम प्रत्येक व्यक्ती माटे माता अने मात्रो भूमी स्वर्ग करता पन वधारे महान होय छे 3. आपदी मित्र परिक्षा भावार्द, मुष्केली मां मित्रनी परिक्षा थाई छे समझुदी, त्रीजी सुक्ती मां साच्या मित्रनी परिक्षा क्यारे थाई छे, ते समझावामा आवियों छे व्यक्तीनी परिक्षा समय अने संजोगों प्रमाणे थतीज होई छे शुर्वीरनी परिक्षा रण मेदान मा थाई छे दान आपनार दातानी परिक्षा दुषकाल मा थाई छे तैमज मुश्केलीना समय साचा मित्रनी परिक्षा थाई छे साच्चो मित्र सुखमा, दुखमा अने गम्मे तेवी आफतमा पोताना मित्रने छोड़तो नथी, सदा तेने साथ सहकार आपे छे. 4. श्रद्धावान लबते ग्यानम भावार्त, श्रद्धावाडी वेक्तीज ग्णान मेडवे छे. समझुती, चौथी सुक्तीमा ग्ण्यान प्राप्ती माटे गुरु प्रतीनी श्रद्धाने महत्व आप्वामा आवियू छे. श्रीमद भगवद गीतामा कहियू छे के शंशयात्मा विनश्यती, एटले के शंकाशिल वेक्तीनों विनाश्थाई छे. जे वेक्तीमा श्रद्धा के आत्मविश्वास होई छे, ते वेक्तीच पोताना गुरु पासे थी ग्ण्यान मेडवी शके छे. श्रद्धा मनुष्यने आंतरिक शक्ती आपे छे. श्रद्धा द्वारा व्यक्ति कठीन ग्णान पर सरण ताथी प्राप्त करी शके छे श्रद्धा वान व्यक्ति ज़ ग्णान मिलवे छे 5. बुद्धी ही यस्य बलम तस्य भावार्त जैनी पासे बुद्धी छे तेज तैनू बल छे समझूती 5. सुक्ति बुद्धीनों महिमा वर्णवे छे व्यक्तिमा रहेली बुद्धीज तैनू साच्चू बल छे शारीरीक बल करता बुद्धिक शक्ती चड़ियाती होय छे आ वात 5. तंत्रनी वार्ताओ चतूर ससलू तथा वांद्रो अने मगर जिवी अनेक वार्ताओ द्वारा आपणने समझाय छे ससला जिमू नानू प्राणी पोतानी बुद्धीनो उप्योग करी सीही जिवा हिंसक प्राणीने कुवामा धकेली दे छे तथा मारू कालजू तो जाडू परज रही गयू छे तैम कही मगर जिवा प्राणी थी पोतानो जीव बचाववा वांद्रा एपण पोतानी बुद्धीनो जुप्योग कर्यो हतो आम बुद्धी वडे कोईपण कारियमा सफळता मेलवी शकाई छे छो संगे शक्ति ही कलव युगे बावार्थ, कडी युगमा संगठनमा शक्ती होई छे समझुदी, छट्टी सुक्ती, कडी युगमा कोईपण कारिय करवा माटे संगठित शक्तीनो महीमा वर्णवे छे पारदीनी जाड मा फसाएला कबु तरो एक साथे जाड लईने हवामा उडवा लाग्या तो पोतानो जीव बचावी शक्या, ते आपणने संपत्या जंप वार्थामा पण जुवा मडे छे आम कोई काम एकताती करवा मावे तो तेमा धारी सफ़ता मडे जिछे आपणे त्या एकता विशे गणी कहवतो पण प्रचलित छे जेम के जाजा हात रणियामना, जाजी किडियो सर्पने ताने, संगठन माज बढ़ छे वगेरे साथ, शरीर माध्यम खलू धर्म साधनम भावार्थ, खरे खर शरीर धर्मनू पहलू साधन छे समझुदी, सातमी सुक्तीमा धर्मनी साधना माटे शरीरने महत्वनू गणियू छे अही, धर्मनी प्राप्ती माटे शरीर स्वास्थ्यनू महिमा गान करेलू छे अने एमा शरीरने आतमानू मंदिर कहियू छे शरीर अज परमातमाने प्राप्त करवानू प्रमुख साधन छे आदू नियामा मनुष्यने तेना माता पिता, गुरुजनों, देश बांधवों, वगेरे प्रतियेनी अनेक फरजो बजाववानी होई छे आ फरजोज धर्म छे आ धर्मनो पालन शरीर वडेज धाई शके छे आधीज मनुष्यय पोताना शरीर ने सुवस्थ अने सशक्त राख्मों जोई है